Namaskar doston दोस्तों मेरा नाम Narendra Vikram Shah है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं kark Rashi ke isht Devta kaun hai। दोस्तों जो kark Rashi है ये बारह राशियों में इसका चौथा स्थान है दोस्तों, यानी कि चार नंबर पे आती है। दोस्तों जो kark Rashi है इसके जो देवता हैं वो बताए गए हैं चंद्रमा, और चंद्रमा को बताया गया है दया, प्रेम, ममता का देवता बताया गया है। जो kark Rashi के लोग होते हैं इनमें अत्यधिक दया होती है, ये काफ़ी इमोशनली व्यक्ति होते हैं, जिसको प्यार करते हैं दिल से प्यार करते हैं, और जिससे नाराज़ होते हैं तो दिल से नाराज़ होते हैं। ये दोनों ही स्थिति बेकार है, क्योंकि चंद्रमा सोच भी है, मन क्या है, सोचता भी अधिक है। तो ये लोग इतना अधिक सोच लेते हैं कि इन पे सोच ही हावी हो जाती है, जिससे कभी-कभी ये मानसिक परेशानी के शिकार भी हो जाते हैं दोस्तों। क्योंकि प्रेम में और दया में कमी है। जब हम अत्यधिक प्रेम या दया करते हैं तो बदले में यही चाहते हैं, और जब कोई व्यक्ति नहीं कर पाता है तो आदमी पे गुस्सा आ जाता है। तो kark Rashi के लोग ज़्यादातर इस चीज़ के शिकार हो जाते हैं और सोच तो उन पे हावी रहती रहती है। तो मन ही अगर दुर्बल हो जाए या कमज़ोर हो जाए तो आदमी के जीवन में कठिनाइयाँ उत्पन्न होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि प्रत्येक चीज़ का कारक मन ही तो है। आपने सुना होगा कि भाई उस काम में मन नहीं लग रहा है, तो ये सब चंद्रमा से होता है। और kark Rashi पे चंद्रमा का अत्यधिक प्रभाव होता है। तो जो kark Rashi के isht Devta हैं वो शिवजी भगवान है, यानी कि शंकर भगवान हैं। और क्योंकि शंकर भगवान ने अपने शीश पे चंद्रमा धारण किया है, जब ये जातक शंकर भगवान की पूजा पाठ करते हैं तो इनका मन स्थिर रहता है। यानी जैसे गीता में कहा है कि कोई आया तो दुख नहीं और कोई गया तो दुख नहीं, आदमी स्थिर मन का रहता है। तो दोस्तों ये सब अगर आप भगवान शंकर भगवान की पूजा पाठ करेंगे तो ये सब होना शुरू हो जाता है। दूसरा, मन ही तो शांति का कारक है। आदमी जब शांति को प्राप्त करता है तभी सुख सुविधाओं या काम का भी आनंद प्राप्त कर सकता है। तो जो भी व्यक्ति महादेव की पूजा करते हैं तो उनके सब प्राप्त होते हैं। इसलिए kark Rashi के जो East Devta हैं, यानी कि उन पे सबसे अधिक प्रभाव महादेव का होता है। ऐसे जातकों को महादेव की पूजा पाठ करनी चाहिए। दोस्तों इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।